कल हमने Hindi Vyakran- में वचन पढ़ा था, आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। आज हम वचन का अभ्यास कार्य करेंगे। वचन बदलकर वाक्य दोबारा या फिर से लिखिए। नंबर एक, बच्चा पुस्तक पढ़ रहा है। बच्चा एक वचन है और एक वचन का क्या बनाएंगे? बहुवचन। बच्चा का बहुवचन बच्चे, पुस्तक का पुस्तकें, रहा है रहे हैं, बच्चे पुस्तकें पढ़ रहे हैं। नंबर दो, लड़की केला खा रही है। लड़की एक वचन है और लड़की का बहुवचन लड़कियां, केला केले, खा रही हैं खा रही हैं, लड़कियां केले खा रही हैं। नंबर तीन, लड़का कविता लिख रहा है। लड़के कविता का कविताएं, रहा है रहे हैं, लड़के कविताएं लिख रहे हैं। नंबर चार, तोता डाल पर बैठा है। तोता एक वचन है और तोता का बहुवचन तोते, डाल पर बैठा है बैठे हैं, तोते डाल पर बैठे हैं। नंबर पाँच, खिड़की बंद कर दो। खिड़की का बहुवचन खिड़कियां बंद कर दो। बच्चों, अब हम कुछ शब्दों के बहुवचन शब्द लिखेंगे। चाबी एक वचन है और चाबी का बहुवचन चाबियां, बहन बहनें, बिल्ली बिल्लियां, पत्ता पत्ते, कक्षा कक्षाएं। बच्चों, आपको अब वचन अच्छे से समझ आ गया होगा।